वापस सौंपता हूँ। धन्यवाद। अलेक्जेंडर एंड्रे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आइए अगले स्लाइड के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि अब हमारे पास क्या है। और अलेक्जेंडर, आपने जो जानकारी दी काफी मूल्यवान जानकारी थी और मैं ये आशा करता हूँ कि जो लोग दिलचस्प, जो दिलचस्पी दिखाएँगे इत्रों की दुनिया के लिए और फ्रेंचाइजी के लिए, तो वो जरूर इस फॉर्म को भरेंगे। तो चलिए आइए अब हमें बताएँगे कौन है जो हमें अपने ब्लॉकचेन के बारे में बता सकता है, स्मार्ट पोर्टफोलियो के बारे में बता सकता है। और मैं यहाँ पर इवान पोलियानचिक की बात कर रहा हूँ, वो हमें बताएँगे कि किस प्रकार से ये कार्यक्रम जो है वो विकसित हुआ और वो प्रबंधक हैं इस परियोजना के। तो इवान, मुझे उम्मीद है कि आप तैयार हैं और आप हमारे साथ ये जानकारी साझा करने के लिए तैयार हैं, तो धन्यवाद है आपका। और इवान बोल रहा हूं, मुझे उम्मीद है कि आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। आप मुझे जरूर एक से दस, एक से लेकर दस के स्केल पे मुझे बताएँ कि अगर आप मुझे ठीक प्रकार से सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपका थोड़ा सा समय बचाऊँगा क्योंकि ये वेबिनार जो है ये काफी लंबा होने वाला है और मेरे पास कुछ जानकारी है क्रिप्टो यूनिट ब्लॉकचेन के ऊपर और स्मार्ट पोर्टफोलियो के ऊपर। आइए अगली स्लाइड के ऊपर चलते हैं। तो कल ही की बात है और कल हमारे टोकनॉमिक्स के अंदर एक नई जानकारी जुड़ी है और आज UNTB जो कि हमारे ब्लॉकचेन के अंदर खनन होता है, उसका जो वितरण है वो इस प्रकार होगा। 40% जो है वो वो नोड धारकों को लिए सुरक्षित किया जाएगा। तो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ जो कि हमारी ब्लॉकचेन का विकास करेंगे। तो 40% जो टोकन है वो वो उन दोनों उन लोगों को जाएगा जो कि CRU या WCRU की स्टेकिंग करते हैं। तो मैं यहाँ पर स्टेकिंग करने वालों की बात कर रहा हूँ और बाकी का 20% जो है वो हमारी कंपनी के लिए जाएगा, जो क्रिप्टो यूनिट ब्लॉकचेन के लिए जाएगा, ताकि वो ब्लॉकचेन को विकसित कर सकें, परियोजनाओं को विकसित कर सकें, इकोसिस्टम को विकसित कर सकें, ढांचे को विकसित कर सकें और एक रिजर्व बना सकें इस टोकनों का, ताकि वो आने वाले भविष्य की परियोजनाओं में वो जो है सक्षम बन पाए। तो ये क्यों किया गया? क्योंकि वो इसलिए क्योंकि हमारे पास ब्लॉकचेन के अंदर 11 नोड हैं और केवल दो उम्मीदवार हैं। तो ये 11 नोड जो है वो हमारे ब्लॉकचेन के पूरे के पूरे कार्यभार को संभाल रहे हैं। ये पर्याप्त नहीं है। और आने वाले भविष्य के अंदर जब जब तृतीय पक्ष के डेवलपर्स और कंपनियाँ हमारे साथ जुड़ेंगी, वो अपने नोड स्वयं जोड़ेंगे, तो उस समय ऐसा हो सकता है कि जो कंपनी जो हो वो 21 वैलिडेटर्स में से एक ना हो, और इसलिए वहाँ पर हो सकता है कि 21 तृतीय पक्ष की निजी कंपनियाँ हों जो कि ब्लॉकचेन के के ऊपर नोड के धारक हों और जो ब्लॉकचेन के निर्माता हैं वो कहीं दूर दूर तक भी संबंधित ना हो। तो इसीलिए तो इसीलिए 20 प्रतिशत जो UNTB है वो कंपनी के पास जाएँगे ताकि वो समर्थन दे पाए तकनीकी सेवाओं का, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स का, और साथ ही साथ मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो जो नई जानकारी है वो बिल्कुल प्रत्यक्ष हो गई होगी। हम लोगों ने नोट धारकों के लिए प्रतिस्पर्धा शुरू की थी, केवल दो और दो उम्मीदवार सामने आए हैं और आने वाले भविष्य के अंदर मेरी टीम भी जो है वो एप्लीकेशन को दर्ज करेगी। हम लोग जो है यहाँ पर CRU को जमा करा रहे हैं और जो 40 प्रतिशत जो UNTB है वो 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 नोड धारकों के ऊपर जाएगी। लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि कि नोड को चालू करके जोड़ना केवल एक कदम है, लेकिन आपको अपने समुदाय को ज़रूर ये बताना होगा कि आप क्यों नोड धारक बनना चाहते हैं। आपको ये बताना होगा कि आप ब्लॉकचेन के अंदर किस प्रकार का मूल्य उद्धरण कर रहे हैं। आपको ये बताना होगा कि किस प्रकार से आप भूमिका निभाएँगे ब्लॉकचेन के अंदर। और हम लोगों ने ये मानचित्र, मेरी टीम ने ये मानचित्र बना दिया है। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि कि हमारी जो ब्लॉकचेन है वो EOS का फोर्क है, तो इसीलिए कोई भी जो जो भी नोट धारक है जो कि EOS के ऊपर कार्य करता है वो कभी भी हमारी ब्लॉकचेन के ऊपर आ सकता है। और बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो हैं वो EOS के ऊपर काम कर रही हैं। बाइनेंस भी EOS के वैलिडेटर है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो लोग हैं वो जो लोग हैं बाइनेंस के ऊपर EOS के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, और जब जब बाइनेंस ईओएस का खनन करती है तो ये उनके लिए काफी फायदे का सौदा होता है। एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि हम लोगों ने व्यावसायिक अकाउंट्स शुरू कर दिए हैं, बिजनेस अकाउंट शुरू कर दिए हैं अपने ब्लॉकचेन के ऊपर, और आप अपने स्वयं का एक टोकन बना सकते हैं, आप अपने स्वयं की टोकनॉमिक्स जो है वो विकसित कर सकते हैं और अपना व्यवसाय ब्लॉकचेन के अंदर शुरू कर सकते हैं। हमारी तरफ से हमारी ब्लॉकचेन बिल्कुल तैयार है व्यवसायों के लिए। आप भुगतान प्रणाली से जुड़ सकते हैं। हमारे पास एक ऐसी एक्सचेंज है जहां पर आप सभी के सभी क्रिप्टो को किसी और क्रिप्टो में या फिएट में बदल सकते हैं। तो ये सारा का सारा इकोसिस्टम एक जगह पर मौजूद है। अब हमें क्या करना है? कार्य करना है। तो जो व्यवसाय शुरू होंगे और जो सबसे पहले आएंगे वो सबसे ज्यादा पाएंगे, और जो देरी से आएंगे उनको चीजें थोड़ी सी महंगी मिलेंगी, और बहुत सारे संसाधन जो हैं वो पहले ही जो आवंटित किए जा चुके होंगे। तो आने वाले समय के अंदर मैं इंतजार कर रहा हूं कि किस प्रकार से हमारे जो टोकन है वो चांद तक पहुंच जाएं। बस ब्लॉकचेन की तरफ से मेरे लिए इतना ही। सब चीजें सही चल रही हैं, आगे बढ़ रही हैं। और आइए अब स्मार्ट पोर्टफोलियो की बात करते हैं अगली स्लाइड पर। ये हमारा नया उत्पाद है जो कि हमारे पार्टनर्स की मदद करता है कि वो अपने क्रिप्टो पोर्टफोलियोज को स्वयं बना सकें, और ये बाइनेंस के ऊपर होता है और हम लोगों ने इसको हाल ही में शुरुआत किया है। और हम लोगों ने अगस्त में शुरुआत की थी और कुछ महीनों के अंदर हम लोगों ने वाकई में कोई प्रमोशन नहीं की, कोई भी विज्ञापन नहीं दिए, कोई सक्रिय प्रचार नहीं किया। हम लोगों ने फिर भी ये जो नतीजे हैं उनको प्राप्त किया है। तो जो प्रारंभिक पार्टनर्स थे, जो पहले 200 पार्टनर्स हैं जो कि टेस्टर्स के रूप में हमारे साथ जुड़े थे, तो सबसे पहले हमारे पास हमारे पास एक लाख दो हजार चार सौ डॉलर थे, जिसमें से हम लोगों ने पहले जो 200 लाइसेंस के लिए जो जो डाला था, और उसके बाद हम लोगों ने जो दो, मैंने आपको बताया था कि जो दो लाख चार हजार की जो संख्या है वो किस प्रकार विकसित हो रही है। हम लोग यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि ये किस प्रकार से ये टूल कार्य करता है। नवंबर के अंत तक और पहले अगस्त से लेकर 30 नवंबर तक का कार्यकाल के अंदर हमारे पास 213 लाइसेंस जो थे वो हम लोगों ने बेच दिए थे। और यहाँ पर थोड़ी सी त्रुटि है, यहाँ पर 113 नहीं बल्कि 213 होना चाहिए था। और तो यहाँ पर एक लाख दो हजार चार सौ लोगों ने इसके अंदर निवेश किया था। और उसके बाद जो हम लोगों ने जो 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 हम लोगों ने पैसे प्राप्त किए थे वो थे तैतीस हजार पांच सौ चौसठ। और यहाँ पर हम लोगों ने जो बोनस जो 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 भुगतान किया था वो वो एक लाख से ज्यादा था। एक लाख जो था वो निवेश किया था पार्टनरशिप कार्यक्रम के लिए। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक हिस्सा जो था, जो तीसरा हिस्सा था, वो तीसरा हिस्सा जो था वो इसलिए खर्च होगा कि हमारे जो CRU का मूल्य है वो बढ़े और भुगतान प्रणाली के लिए इसको आवंटित किया गया था। तो अगस्त के अंदर हम लोगों ने एक लाख दो हजार चार सौ निवेश किया और उसके बाद जो WCRU का जो मूल्य था वो वो बढ़ा और जो लॉयल्टी बोनस के अंदर जो हम लोगों ने भुगतान किया, हम लोगों ने एक लाख तेरह हजार दो सौ उनहत्तर डॉलर दिए और हम लोगों ने आज की तारीख के अंदर साठ हजार के आसपास हम लोगों ने निवेश किया हुआ है। और आप देख रहे हैं क्रिप्टो बाजार जो है वो अपने पतन की ओर है और इसीलिए हम लोगों ने थोड़ा सा इंतजार करने का की रणनीति अपनाई है। और मुझे लगता है कि कुछ आने वाले महीनों के अंदर क्रिप्टो बाजार जो है वो वापस ऊंचाई की तरफ जाएगा और हम लोग काफी पैसा कमाएंगे। और आज के लिए अगर हम बात करें तो जो कैपिटल बढ़ोतरी है, जो जो अगर हम लोग बात करते हैं पूंजी वृद्धि की, तो वो बहुत ज्यादा नहीं है। वो इसलिए क्योंकि क्रिप्टो बाजार नीचे की तरफ जा रहा है। लेकिन मुझे मालूम है और हम लोग सभी विश्वास रखते हैं कि जो क्रिप्टो बाजार आने वाले समय में जरूर ऊपर उठेगा। और मैं यहाँ पर आपको एक बार फिर बताना चाहता हूं कि ये सौ प्रतिशत तरल परिसंपत्ति है और ये वाकई में बहुत समय बचाता है, जहां पर हमारे पार्टनर्स का समय बचता है, जहां पर वो वो जो समय है उनको ज्यादा जो है देखना नहीं पड़ता कि उनका पोर्टफोलियो किस प्रकार से काम कर रहा है। उनको केवल और केवल अपने एक्सचेंज के ऊपर एक संतुलित पोर्टफोलियो बनाने का मौका मिलता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारे जो जो योजनाएं हैं 2022 तक के लिए, तो जनवरी फरवरी के अंदर मुझे लगता है कि नए साल के बाद एक और उछाल आएगा और हर व्यक्ति जो है वो इस बढ़ोतरी की तरफ इंतजार कर रहा है और ये सकारात्मक तरीके से जो लोग, जिन लोगों ने इस उत्पाद को पहले खरीदा था, उनको ये नतीजे, अच्छे नतीजे देखने को मिलेंगे। और इस उपकरण का धन्यवाद कि मैं यहाँ पर बहुत सारे लोगों को प्रशिक्षण देना चाहूंगा और 20% जो हमारे पार्टनर्स हैं, कुल पार्टनर्स हैं, उनमें, उनको मैं प्रशिक्षण देना चाहूंगा। और आपको मैं बता दूं कि हमारे जो 20% पार्टनर्स हैं, उनको इस परियोजना के बारे में बिल्कुल कुछ नहीं पता। तो योजना ये है कि हम लोग चाहते हैं कि अगले साल के अंत तक हम लोग तीन लाख चालीस हजार लोगों को प्रशिक्षण दें इस परियोजना के बारे में। उसके बाद हम चाहते हैं कि एक से दो मिलियन नए उपयोगकर्ता जो हैं वो आकर्षित हों हमारे साथ, और हम यहाँ पर बाइनेंस के जो उपयोगकर्ता हैं उनको हम निशाना साध रहे हैं और इस प्रकार हम लोग योजना बना रहे हैं कि किस प्रकार बाइनेंस के लोग हमारे समुदाय के साथ जुड़ें। उसके बाद मुझे लगता है कि 2022 में हमारा पोर्टफोलियो काफी अच्छे तरीके से बढ़ेगा। हम लोग मुनाफा जो है, जो, जो मुनाफा हम वसूली करेंगे और प्रॉफिट बोनस के रूप में एक अच्छा, अच्छी राशि हम लोगों को प्राप्त होगी। हम लोग बाइनेंस के साथ कार्य करने की कोशिश कर रहे हैं। कंपनी अकाउंट खोलने में हमें दिक्कत आ रही है बाइनेंस के साथ और इसीलिए हम लोग जो है अपने कंपनी अकाउंट को रिक्रू जो है वो शुरू नहीं कर पा रहे हैं बाइनेंस पे, और हम लोग इस प्रक्रिया को 2022 में पूरा करना चाह रहे हैं। हम बहुत मेहनत कर रहे हैं ताकि हम लोगों को सभी लाइसेंस प्राप्त हो जाएं और इससे जो तरलता है वो सुनिश्चित होगी और हमारी पहुंच बनेगी कि हम लोग सब अकाउंट्स बना पाएंगे। और ये सारी की सारी हमारी योजनाएं हैं 2022 की। और अब मैं आप सभी को बधाई देना चाहूंगा क्रिसमस के ऊपर और नए साल की शुभकामनाएं देना चाहूंगा। और मैं ये चाहूंगा कि वित्तीय शक्ति हमेशा आपके साथ रहे। धन्यवाद।